श्री राधे राधे। भक्तों, ईश्वर और ईश्वरीय शक्ति को धारण किए हुए महापुरुष हमको सदा देखते रहते हैं। हमारी बुद्धि के परे का विषय है भक्तों ने। हम जो भी कार्य करते हैं उन सबको वो देखते रहते हैं। कहीं भी हम हों, देश में, विदेश में, जंगल में, पहाड़ में, घर में, सुनसान में या भीड़ में, ये दिव्य शक्तियां और दिव्य शक्तियों के स्वामी प्रभु हमको देखते रहते हैं और हमारे उच्चतम श्रेष्ठ सेवा कार्यों को देखकर इतने प्रसन्न हो जाते हैं कि कभी-कभी संकेत कर देते हैं कि हाँ, मैं तुम्हें देख रहा हूँ और मेरा मन प्रसन्न हो रहा है। इसी तरह से हमारे निकृष्ट कर्मों को भी देखते हैं, पर इतने क्षमाशील हैं कि जल्दी बताते नहीं हैं कि तुम ऐसा कर रहे हो, मैं देख रहा हूँ। भक्तों, भगवान तो सर्वत्र व्यापक हैं ही, लेकिन ये दिव्य महापुरुष जो होते हैं वो भी व्यापक होते हैं। कल आप श्रवण कर रहे थे कि महाअवतार बाबा ये देख रहे थे कि युक्तेश्वर जी ने द होली साइंस नामक पुस्तक पूरी कर ली है, जिसमें पाश्चात्य देशों का और वेदों में वर्णित सनातन धर्म का समन्वय किया गया था। और जब वे गंगा स्नान करके युक्तेश्वर जी भीगे कपड़ों से ही चले आ रहे थे तो वटवृक्ष के नीचे अपने शिष्यों से घिरे हुए थे महाअवतार बाबा, बैठे हुए विराजमान। और इतने उच्चतम महापुरुष ने भी स्वामी युक्तेश्वर जी को कहा, नमस्कार स्वामी जी। अब देखिए, सामान्य मनुष्य जो होते हैं वो सोचते हैं हम पूज्य हैं, हम बड़े हैं, हम किसी को प्रणाम नहीं करेंगे, सब हमें प्रणाम करें। लेकिन महाअवतार बाबा तो सर्वश्रेष्ठ महापुरुष, और वो कह रहे हैं युक्तेश्वर जी से नमस्कार स्वामी जी। और परम गुरु की मधुर आवाज इतनी प्यारी थी कि उसकी गूंज सुनाई पड़ गई, आवाज पहचान में आ गई।
और आगे महाअवतार बाबा बोले, मैं देख रहा हूँ कि आपने सफलतापूर्वक अपनी पुस्तक पूरी कर ली है और मैंने कहा था आपसे कि जब आपकी पुस्तक पूरी हो जाएगी तो मैं आपको धन्यवाद देने आऊँगा, और वही दिन है, अपने वचन के अनुसार मैं आपका धन्यवाद करने आया हूँ। महाअवतार बाबा स्वयं बोल पड़े थे भक्तों ये बात। कितने भाग्यशाली थे युक्तेश्वर जी महाराज। और भक्तों, ये तो आपको मालूम ही है कि Paramhansa Yogananda Ji के गुरुदेव थे युक्तेश्वर जी। और युक्तेश्वर जी ने जब देखा है, अर्थात दर्शन प्राप्त किया है महाअवतार बाबा का, कि शिष्य मंडली सहित वटवृक्ष के नीचे विराजमान है वो, तो तेजी से धड़कते हृदय के साथ उनके चरणों में जाकर साष्टांग दंडवत प्रणाम किया और अत्यंत विनय के साथ उनकी याचना करते हुए श्री युक्तेश्वर जी बोले, परम गुरुवर, मेरा घर पास में ही है, क्या आप अपने शिष्यों के साथ आकर के मेरे घर को पावन करेंगे? और महाराज, इस बात को सुनने पर परम गुरु श्री महाअवतार बाबा ने मुस्कुराते हुए कहा, नहीं बेटा, हम वे लोग हैं जिन्हें वृक्षों की छाया ही रास आती है, यहाँ हमें पूरा आराम है, घर में आने की इच्छा हमारी नहीं रहती है। तो श्री युक्तेश्वर जी ने सोचा कि इतना बढ़िया मौका मिला मुझे। बोले, अच्छा गुरुदेव, तो आप यहीं थोड़ी देर ठहर जाइए इसी वटवृक्ष के नीचे ही। और बहुत प्यार से उन्होंने देखा महाअवतार बाबा ने। और युक्तेश्वर जी बोले, मैं तुरंत कुछ मिठाइयाँ लेकर आपकी सेवा में उपस्थित होता हूँ। और जब कुछ ही मिनटों में मिठाइयों का थाल लेकर के युक्तेश्वर जी वहाँ भागते हुए तेजी से आए, तो देखा कि उस विशाल वटवृक्ष के नीचे से वो दिव्य दिव्य महान संतों की मंडली के साथ आए हुए महाअवतार बाबा अब नहीं है। श्री युक्तेश्वर जी योगानंद जी से बता रहे हैं भक्तों कि मैंने घाट के चारों ओर खोजा और अपने मन में जान चुका था मैं कि वे लोग तो हवा के पंखों पर उड़ चुके थे, अर्थात वे अदृश्य हो जाए हो चुके थे और उनका दर्शन नहीं मिल रहा था।
युक्तेश्वर जी को घात, गहरा आघात लगा कि मैं परम गुरु को आज कुछ भी नहीं खिला सका और पूरे शिष्यों सहित तो अदृश्य हो गए, मैं कोई सेवा ही नहीं कर पाया। और मन ही मन निश्चय किया, फिर कभी बाबा जी के साथ मेरी भेंट यदि हो गई तो मैं उनसे बात नहीं करूंगा। ये भक्तों बहुत अधिक प्रीति में जैसे बाबा से नाती नाराज हो जाता, छोटा बच्चा, ये छोटा बच्चा अपने बाबा से, अपने अर्थात ग्रैंडफादर से नाराज हो जाए कि मैं आपसे बात नहीं करूंगा। ऐसे ही श्री युक्तेश्वर जी के गुरुदेव के गुरुदेव महाअवतार बाबा, युक्तेश्वर जी के गुरुदेव श्यामाचरण लाहिड़ी जी और उनके गुरुदेव महाअवतार बाबा, तो अपने गुरुदेव के गुरुदेव अर्थात परम गुरु से वो मन ही मन नाराज हुए कि आपने मेरी कोई सेवा नहीं ली, आप चले गए। तो उन्होंने मन में सोच लिया कि फिर कभी दर्शन मिलेगा तो मैं बात नहीं करूंगा। और इस तरह प्रस्थान करके आपने भारी निष्ठुरता दिखलाई है। चंद मिनट और रुक जाते तो क्या बिगड़ता आपका। और गुस्सा ये जो था ना युक्तेश्वर जी को प्रेम वाला गुस्सा था भक्तों, और कुछ नहीं। कुछ महीनों बाद श्री युक्तेश्वर जी काशी में अपने गुरुदेव लाहिड़ी महाशय के दर्शन के लिए गए और जब उनके बैठक खाने में प्रवेश किया तो श्री लाहिड़ी महाशय मुस्कुराए और बोले, आओ युक्तेश्वर। और महाराज आगे उन्होंने कहा, अभी अभी मेरे कमरे के द्वार के पास बाबा जी से तुम्हारी भेंट हुई ना? तो युक्तेश्वर जी ने कहा, नहीं नहीं गुरुदेव। बहुत आश्चर्य से उन्होंने कहा कि नहीं, मैं तो नहीं दर्शन कर पाया। तो श्री लाहिड़ी महाशय ने अपना हाथ युक्तेश्वर जी के माथे पर रखा और बोले, इधर आओ। और उसी क्षण दरवाजे के पास पूर्ण कमल की तरह खिले हुए बाबा जी अर्थात महाअवतार बाबा जी बैठे हुए दिखलाई पड़े। भक्तों, अपने देश में अर्थात भारतवर्ष में ये एक शिष्टाचार का नियम है ना कि गुरुदेव का दर्शन हो तो कुछ मिठाई, कुछ पत्र पुष्प, फल अर्पण किया जाए उनके चरणों में।
और यदि नहीं हम करते हैं ऐसा तो अनादर माना जाता है, गुरु का आदर नहीं किया हमने। यही भाव था युक्तेश्वर जी का कि हमको महाअवतार बाबा जैसे परम गुरु का दर्शन मिला तो हम कुछ ला करके फल फूल मिठाई अर्पण करें चरणों में। और ले आए तब तक तो महाअवतार बाबा अंतर्धान हो चुके थे। इसी बात से नाराजगी उनको थी कि अब कभी मुझे दर्शन होगा तो मैं बोलूँगा नहीं, बात नहीं करूँगा। छोटा बच्चा जैसे अपने बुजुर्गों से नाराज हो, ऐसा प्यार भरी नाराजगी थी वो। तो मुझे उनका, वो कह रहे हैं युक्तेश्वर जी कि मुझे अपना पुराना दुख याद आया कि मैं उस समय गुरुदेव की कोई सेवा नहीं कर पाया था। महाराज इतना मन में उस बात की उनको गुलानी थी कि मेरी लाई हुई मिठाई आज बाबा ने नहीं लिया। ये छोटा बच्चा रूठता है ना ऐसे बिल्कुल। तो उन्होंने दर्शन प्राप्त किया गुरुदेव लाहिड़ी के द्वारा महाअवतार बाबा का बनारस में, लेकिन उनको प्रणाम नहीं किया। तो लाहिड़ी महाशय चकित होकर युक्तेश्वर जी की ओर देखने लगे कि महाअवतार बाबा को देखने पर भी प्रणाम नहीं किया। ईश्वर तुल्य महाराज महापुरुष होते हैं, वो अपने अथाह प्रेम भरे नेत्र से युक्तेश्वर जी की ओर देख रहे थे महाअवतार बाबा। और फिर धीरे से बोले, तुम मुझसे नाराज हो ना? तो युक्तेश्वर जी ने बच्चे की तरह से कहा, सिर झुका के, क्यों न हूँ महाराज, हवा में से आप अपनी जादुई मंडली के साथ अवतीर्ण हुए थे और हवा में ही आप अंतर्धान हो गए। मैं आपकी सेवा में कुछ फल फूल लेकर आया था, उसके पहले आप अंतर्धान हो गए। तो महाअवतार बाबा बोल पड़े, मैंने तुमसे कहा था कि मैं तुमसे मिलने आऊँगा, कितने समय तक वहाँ रहूँगा ये नहीं कहा था मैंने। और बाबा जी ने सौम्य हंसी के साथ कहा ऐसी बातें कि मैंने ये तो नहीं कहा था कितनी देर रहूँगा, मतलब मिलने आ गया था मैं। तुम बहुत उत्तेजित हो उठे थे। मैं तुम्हें विश्वास दिलाता हूँ कि तुम्हारी चंचलता की आंधी ने ही मुझे विलुप्त कर दिया। और महाराज इस सत्यनिष्ठ स्पष्टीकरण से युक्तेश्वर जी तुरंत संतुष्ट हो गए।
और तब युक्तेश्वर जी चरणों पर मस्तक रख दिए, महाअवतार बाबा के चरणों पर मस्तक रख दिए। अब आप विचारिए कितने भाग्यशाली थे युक्तेश्वर जी। इनकी चरितावली मैंने पहले नहीं सुनाई थी, श्यामाचरण जी का सुनाया था, महाअवतार बाबा का सुनाया था। अब श्री योगानंद जी के साथ साथ आप युक्तेश्वर जी का भी श्रवण कर रहे हैं चरित्र। और तब महाअवतार बाबा जब देखे कि चरणों पर मस्तक रखे वो पड़ा हुआ है, अश्रु विमोचन कर रहा है युक्तेश्वर, तो बड़े स्नेह के साथ युक्तेश्वर जी का कंधा थपथपाया और फिर उन्होंने महाअवतार बाबा ने कहा, अधिक ध्यान किया करो और साधना किया करो, तुम्हारी दृष्टि अभी निर्मल नहीं हुई बेटा, अब हो जाएगी, चिंता मत करो, लगे रहो इसी तरह से। तो सूर्य प्रकाश के पीछे छिपा था, अपने लिए करे थे महाअवतार बाबा कि मैं सूर्य प्रकाश के पीछे छिपा था और तुम मुझे देख नहीं पाए। स्वर्गीय बांसुरी के समान मधुर आवाज में वे शब्द कहते ही बाबा जी गुप्त तेज में फिर अंतर्धान हो गए। अब लालच यही होती है ना भक्तों की कि हमको भगवान मिले या कोई ऐसे दिव्य महापुरुष मिले तो हमारी इच्छा अनुसार सारी सेवा हमारी स्वीकार करें, किंतु ऐसे उच्च महापुरुष या भगवान का दर्शन प्राप्त होना ही पर्याप्त है। अब आपकी इच्छा अनुसार वो सब आपकी सेवा स्वीकार करें ऐसा संभव नहीं है। ये बात युक्तेश्वर जी की समझ में आ गई थी और वे फिर अपने शिष्य योगानंद जी से कह रहे थे कि गुरु, गुरु दर्शन के लिए वो मेरी अंतिम काशी यात्रा थी। कुंभ मेले में बाबा जी द्वारा की गई भविष्यवाणी के अनुरूप लाहिड़ी महाशय के गृहस्थ योगी अवतार का अंत निकट आ रहा था। उन्नीस, अठारह सौ पंचानवे, सन अठारह सौ पंचानवे के ग्रीष्म काल में उनके मजबूत शरीर की पीठ पर एक छोटा सा फोड़ा निकल आया लाहिड़ी जी के शरीर पर। उन्होंने उसे चीरा नहीं देने दिया, क्योंकि वे अपने कुछ शिष्यों के बुरे कर्मों को अपने शरीर पर लेकर उनका भोग पूरा कर रहे थे। अंततः जब कुछ शिष्य बहुत ही आग्रह करने लगे तब गुरुदेव ने रहस्यमय शब्दों में कहा, भक्तों, बात यह है कि सामान्य मनुष्य को सब ज्ञान तो होता नहीं। सामान्य मनुष्य साधक बनता है और साधक गुरु कृपा से, भगवत कृपा से, महापुरुषों की कृपा से आगे बढ़ते बढ़ते तब ज्ञान प्राप्त करता है। तो श्यामाचरण लाहिड़ी जी महाराज गुरु कृपा से बहुत उच्च कोटि के महापुरुष हो चुके थे और उन्होंने बहुत से अपने शिष्यों का कष्ट अपने शरीर पर ले लिया था और वही फोड़ा सा बन गया था। तो शिष्य लोग आग्रह कर रहे थे, गुरुदेव ये इसका इलाज करा लीजिए, नहीं फोड़ा जो इसका ऑपरेशन करा दीजिए। तो उन्होंने कहा, नहीं बेटा, ऐसा नहीं है, शरीर को जाने के लिए निमित्त कुछ चाहिए और मेरा भोग पूरा हो गया है, मेरा शरीर अब जाएगा। देखिए, एक महान योगी की कथा है भक्तों, उनको सब दिखलाई पड़ता था। बोले कि शरीर को जाने के लिए अर्थात शरीर छूटने के लिए कुछ निमित्त तो चाहिए। लोग कहते ना कैसे शरीर छूटा, क्या घटना घटी, क्या बीमारी हुई, तो इसलिए ये फोड़ा रहना चाहिए शरीर पर, तभी तो शरीर छूटेगा। तुम लोग जो कुछ करना चाहते हो उसके लिए मैं तैयार हूँ। और इसके थोड़े ही दिन बाद अद्वितीय गुरु ने बनारस में अर्थात वाराणसी में देह त्याग कर दिया। अब उनके दर्शनों के लिए उनके बैठक खाने में जाने की कोई खास आवश्यकता अब नहीं रही भक्तों। कारण यह है कि वो परम योगी श्री लाहिड़ी जी अब व्यापक हो चुके थे। शरीर एक जगह रहने वाला अब नहीं था, अब तो व्यापक हो चुके थे, शरीर छूट चुका था। और उनका दर्शन श्री युक्तेश्वर जी को बिना लाहिड़ी जी की कुटिया में गए भी हो जाता था। और कई वर्षों बाद लाहिड़ी महाशय के एक उन्नत शिष्य स्वामी केशवानंद जी से उनके देह त्याग के विषय में अनेक आश्चर्यजनक विवरण सुनने को मिले। युक्तेश्वर जी ने बताया योगानंद जी को। केशवानंद जी ने बताया, शरीर छोड़ने के कुछ ही दिन पहले मेरे गुरुदेव मेरे सामने एक दिन उस समय अचानक प्रकट हो गए जब मैं हरिद्वार के अपने आश्रम में ध्यान कर रहा था। और प्रकट होकर के बोले, तुरंत बनारस आ जाओ। इतना कह करके लाहिड़ी महाशय अंतर्ध्यान हो गए थे। और उन्होंने कहा, केवल केशवानंद जी ने युक्तेश्वर जी से बताया था कि मैं तुरंत बनारस जाने के लिए गाड़ी पकड़ी मैंने और अपने गुरु के घर में अनेक शिष्यों को मैंने एकत्रित देखे, देखा। तो उस दिन कई घंटों तक गुरुदेव ने गीता पर प्रवचन किया और फिर अत्यंत सरल शब्दों में कहा, मैं अपने घर लौट रहा हूँ। भक्तों, ये केशवानंद जी जो लाहिड़ी जी के शिष्य थे, उनको उन्होंने ठीक उस समय बुलाया था जब शरीर छोड़ने की लीला उनको करनी थी। लीला मैं इसलिए कर रहा हूँ भक्तों कि ये सामान्य मनुष्य की मृत्यु वाली बात नहीं थी। वो शरीर छोड़ने के बाद भी, अर्थात आज भी, कहीं भी जहाँ चाहते हैं श्री लाहिड़ी जी प्रकट होते हैं, इसलिए वो शरीर छोड़ना उनकी एक लीला थी। तो जब वो पहुँचे हैं केशवानंद जी, तो वहाँ भक्तों से घिरे हुए थे गुरुदेव लाहिड़ी जी, और वो बोल रहे थे कि मैं अपने घर लौट रहा हूँ। और इतना सुनते ही प्रचंड आवेग के साथ महाराज सबकी सिसकियां फूट पड़ी, अर्थात लोगों के आंसू निकलने लगे और रोने लगे भक्त लोग, शिष्य लोग, क्योंकि गुरुदेव का वियोग सहन जल्दी नहीं होता ना। जिसको भगवान से अथवा गुरुदेव से प्रीति होगी वो प्रियजन मिलन और वियोग से तो पीड़ित, मिलन से प्रसन्न और वियोग से पीड़ित होता है, क्योंकि वो ज्ञान सबको नहीं होता है कि मिलन वियोग में एक जैसा रहे। और जब सब लोग रोने लगे शिष्य लोग, तो श्री श्यामाचरण लाहिड़ी अर्थात महाअवतार बाबा के शिष्य जो युक्तेश्वर जी के गुरुदेव थे, योगानंद जी के गुरु के गुरु थे, वो तुरंत बोल पड़े, शरीर छोड़ने के पहले ही बोल पड़े, शांत हो जाओ, रो नहीं, मैं पुनः जी उठूंगा। ये कह करके लाहिड़ी महाशय अपने आसन से उठे और तीन बार अपने स्थान पर ही गोल घूमे।
उत्तर दिशा की ओर मुंह करके पद्मासन में बैठ गए और परमानंद में लीन होकर के उन्होंने महासमाधि में प्रवेश किया। अब आप ये मत समझना कि सामान्य व्यक्ति की तरह से शरीर छोड़ दिया उन्होंने। तीन बार अपनी प्रदक्षिणा करके उत्तर दिशा की ओर मुंह करके बैठना एक वैदिक विधि का हिस्सा है, जिसका प्रयोग वे सिद्ध महात्मा करते हैं जिन्हें अपने शरीर की मृत्यु के क्षण का ठीक ठीक ज्ञान होता है, पूर्व पूर्व ज्ञान होता है, पहले से पता होता है। उस अंतिम ध्यान में जब सिद्ध पुरुष ब्रह्मनाद में विलीन हो जाते हैं तो उसको समाधिस्थ होना कहते हैं और महासमाधि भी कहा जाता है। तो वही समय था उनका। लाहिड़ी जी महाराज अपने स्थान पर ही गोल घूमे तीन बार और उत्तर दिशा की ओर मुंह करके पद्मासन में बैठ गए और बैठे बैठे शरीर छोड़ा था। बैठे बैठे पद्मासन में बैठे बैठे शरीर छोड़ा था लाहिड़ी जी ने। महासमाधि में प्रवेश किया और भक्तों को इतने प्रिय लगने वाले लाहिड़ी महाशय के सुंदर शरीर का पवित्र गंगा तट के मणिकर्णिका घाट पर गृहस्थोचित विधि से महाराज दाह संस्कार किया गया। अब ये देख देख करके तो जो शिष्य लोग थे उनके तो आंखों से आंसू की धार रुकती नहीं थी, लेकिन जो ज्ञानी शिष्य थे वो गुरुदेव के उस शब्द को याद कर रहे थे कि शांत हो जाओ, मैं पुनः जी उठूंगा। अब ये बात, शांत हो जाओ मैं पुनः जी उठूंगा, ये याद आ रहा है शब्द उनका, लेकिन फिर भी आंखों से आंसू नहीं रुकते थे। केशवानंद जी ने सब दर्शन किया था, इसलिए वो अपने गुरु भाई युक्तेश्वर जी को सब बता रहे थे। और दूसरे दिन सुबह दस बजे जब केशवानंद जी कह रहे हैं, जब मैं बनारस में ही था तो मेरा कमरा अचानक एक उज्जवल प्रकाश से भर गया और आश्चर्य मेरे सामने भौतिक शरीर में ही लाहिड़ी महाशय खड़े थे। जैसा पहले शरीर था बिल्कुल वही शरीर, बस ये शरीर था तो बिल्कुल पहले जैसा, अंतर एक था कि वो शरीर थोड़ा सा वृद्धावस्था की तरफ जा रहा था जो उन्होंने छोड़ दिया था शरीर, और ये शरीर बिल्कुल युवक था, अधिक युवा और अधिक तेजस्वी था। जो शरीर दाह कर्म जिसका कर दिया गया था, जिसको गुरुदेव ने छोड़ दिया था, जो मणिकर्णिका घाट पर अंतिम संस्कार जिसका हो गया, अग्नि के भेंट कर दिया गया था, वो तो कुछ बूढ़ा था, लेकिन ये शरीर बिल्कुल युवक था और तेजस्वी था, और बिल्कुल वही के वही प्रकट हो गए थे कमरे में। और महाराज जब प्रकट हुए थे तो एक दिव्य प्रकाश उत्पन्न हो गया था। और लाहिड़ी जी ने केशवानंद जी से बात की, बिल्कुल प्रकट सम्मुख और बात कर रहे हैं। उन्होंने कहा, केशवानंद, ये मैं हूँ। अपने भस्म हुए शरीर के विघटित अणुओं से मैंने अपने इस नए शरीर की सृष्टि की है। संसार में मेरा गृहस्थ का कार्य तो पूरा हो चुका है, पर मैं पृथ्वी को पूर्णतः छोड़कर नहीं जा रहा हूँ। इसके बाद मैं कुछ समय तक हिमालय में बाबा जी के अर्थात महाअवतार बाबा के साथ रहूँगा और इस तरह से अपने गुरुदेव के साथ रह करके पूरे अनेकानेक ब्रह्मांड में, केवल इसी नहीं सारे ब्रह्मांडों में बाबा जी के साथ अर्थात महाअवतार बाबा के साथ वास करूंगा और उनके साथ साथ भ्रमण भी करूंगा। और युक्तेश्वर जी के गुरुदेव श्री केशवानंद जी बताए कि मुझे आशीर्वाद दे करके गुरुदेव श्री लाहिड़ी जी मेरे कमरे में अंतर्धान हो गए और मेरा हृदय एक अद्भुत प्रेरणा से भर गया। मुझे उसी प्रकार का अत्यंत उच्च आध्यात्मिक अनुभव हुआ जैसे पूर्व काल में सिद्ध महापुरुषों को अपने अपने गुरु की लीला पूर्ण होने पर अनुभव हुआ था। जैसे कबीरदास जी को भगवान रामानंद के अंतर्धान होने पर अनुभव हुआ था, ऐसे ही मुझे अपने गुरुदेव महाअवतार बाबा के शिष्य श्री लाहिड़ी जी महाराज के अंतर्धान होने पर और फिर प्रकट होने पर बिल्कुल वैसा ही अनुभव हुआ जैसे कबीरदास जी को भगवान रामानंद जी के जाने के बाद भी भगवान रामानंद का दर्शन मिलता था, जब चाहते थे प्रकट हो जाते थे। ऐसे ही महाराज भगवान की विशेष कृपा पात्र जो योगी होते हैं अर्थात महापुरुष होते हैं, भक्त होते हैं, वो प्रभु की जैसी लीला उनकी दिखलाई पड़ती है। रामानंद भगवान तो साक्षात राम जी थे, लेकिन ये महाअवतार बाबा और लाहिड़ी जी, ये लोग उस कोट में पहुंच जाते हैं जहां भक्त और भगवान में अंतर नहीं होता है। भक्त और भगवान में वहां अंतर ही नहीं रह जाता, एक जैसे हो जाते हैं। वही स्थिति हो गई थी लाहिड़ी जी की। ये केशवानंद जी ने अपने गुरु भाई युक्तेश्वर जी को अपने साथ घटी हुई घटना सुना करके बतलाया, कैसे कैसे शरीर छोड़ा था, फिर कैसे प्रकट हो गए। जो केशवानंद जी ने बतलाया था युक्तेश्वर जी को, वो मैं आपको सुना रहा था। आगे इन योगियों के चरित्र की बातें, अर्थात योगानंद जी और उनके गुरुदेव की बातें आपको फिर सुनाऊंगा। आज इन सब दिव्यात्माओं को प्रणाम करके यहीं विराम दे रहा हूँ। श्री राधे राधे, जय श्री राधे राधे।